आपने अगर प्रोपर नहीं लिया तो प्रोब्लम कभी-कभी हो जाती है वीडियो जो टॉपिक है उसमें बहुत चोट्यची बाते ऐसी होती है जो बहुत काम की होती है और पिछ में अगर यह स्टॉप हो जाए बंद हो जाए एरर आ जाए तो फीद इसको रिकवर कैसे करना स्वाइब दोस्तों फिर्ट से हमारी वीडियो स्रीज में और आज हम अपने ओटेल DS900BT का से BS6 का ECU डाइगनोसिस और फ्लेसिंग करेंगे ओन टेबल ठीक है तो उसमें क्या क्या प्रोसीजर है और कैसे यह काम होता है क्या स्टेप है वो सारा स्टेप भी देखेंगे यह हमारा डिवाइज हो गया अभी हम इसको सॉप्ट्वेर को ओपन करते हैं यहां से BCI हमारा ओन है और मेन रिलेस का ओन है हमारा हांटेबल यह MD1 कनेक्टेड है तो सिया सूप्रो का तो सबसे पहले हम इसमें उपर से ही BCI को कनेक्ट कर लेते हैं और आटो डिटेक्शन करेंगे यह चोटी गाड़िया है चोटी गाड़ियों को होटेल में यह डिटेक्शन आटो लेता है यह नहीं वीशा ही हमारा हो गया कंप्लीट अभी हम सॉप्ट्वेर को लेंग अपना डाग्नोसिस का यहां पे वीन आटो डिटेक्शन का ओप्श उठाया और यह विदिन सेकेंड महिंद्रा का वेरियंट है आप आप सलिक्ट कर लो इसमें कौन सा है तो हमारा इंडियन वर्जन महिंद्रा यहाँ पे क्लिक करेंगे और यह ओक्के कर देंगे और इसमें जो है हमारा महेंदरा इंडिया रिनल्ट इंडिया तो यह हमारा महेंदरा इंडिया है और यह हमारी गाड़ी है शुप्रो यह शुप्रो हो गई हमारी इसका डाइगनोसिस भी करेंगे और इस यू को फ्लेस भी करेंगे देखते हैं यह कर पाता है नहीं कर पाता और यूटूब में आपने तो बहुत सारा फ्लेशिंग वीडियो देखा अभी एक चिक्स का तो इसमें एक यह ओप्शन है जिसमें हमारा फ्लेशिंग होगा उसके ही करेंगे रिकिए कंट्रोल यूनेट का देखते हैं तोड़ा सा क्या कर पाता नहिं कर पाता है कि समय dumb को इस इसमेंट से एक हमारा अविलेबल है और शुशन हमारा फ्लल भी एथ लिए तो इसके अंदर अ मको इन बाद हमारा जो है रिट्रवल कोड का ओप्शन यहां से खुल जाएगा यह हमारा इभिटर टमपर्चर सेंसर का कोड बन रहा है जो कि कोड तो और बनना चाहिए लेकिन यहां पर अभी ऑन्टेबल यही बन रहा है तो इसको बैक करेंगे और इसमें हम स्पेशल फंक्शन में कर देखेंगे धी फरी ज गएरा का सारा कुछ तो यह हमारा मिल जाता है ऐसे का याफियलेशन का ओर इसेट का सारा भूंक्षन तो तो यहां पर इजनरेशन हो गया वो एकडाव का आपका रिषेट का हो गया राइट आईक्यू वेल्यू इंजेक्टर पोडिक वगरा का यहां पर ट्रिगर का से सियाह बिचेटा रएट वीन का इस एस में 3.5 सेलेक्षन यहां यह पर मिल रहा है सबसे इसमें इसमें खास बात दोस्तों कि जितना option इसमें आ जाता है और भी आप कोई भी स्केनर ले लोगे ना उतना option आपको नहीं मिल पाता इसकेनर का बात कर रहा हूं यह आपको इतना ज्यादा option जो है ना गरुड़ा वगरा में मिल पाता है जैसे यहां पर देखो एक्षिवेशन ट इसमें जितना आता है और और भी स्केनर मैंने नहीं देखा यह एसी आ रिले का ठीक है अभी अभी मैं आपको एक और स्केनर दिखाऊंगा थोड़ा सा लास्ट में उसका भी एक्षिवेशन टेस्ट आपको दिखाऊंगा मैं कि उसमें क्या option दे रहा और इसमें क्या क्या अप्सान है ठीक है यह टर्बो चार्ज एंटी अस्टक वह वल्ब जो है इसको आप अपरेट करा करके चेक कर सकते हैं वेकुम बना हुआ तो अस्टक एंटेस्टक करेंगे तो वह उपर नीचे होता है तो हमारा वीडियो जो है वह इस पर फ्लेशिंग का है और इस पर इस वीकल पार्ट नंबर जो है और इसमें जो सॉप्ट्वर आइडी जो लगा हुआ है यह यहां पर लगा हुआ है और अप्लिकेशन आइडी उसके बाद इस यू सेरियल नंबर विन नंबर यह लिग रहा है एंड एमडी वन का यह मोडल नंबर ठीक है इस से जिससे हम अपन पोरा हुआ तो यह मोडल नंबर से और डिटेक्शन में काम बहुत सारा काम हो जाता है इसमें तो यह हमारा तोटल यहां पर इसने सॉप्ट्वर दे दिया और नंबर ओफ क्रेंग किसमें यह हुआ है नंबर ओफ स्टार्ट इतना हुआ है यह 893 बार इसमें सेल्प लगी ह आज जिसमें से 873 बार इसल्प यह गाडे शहाट हुई है भागी के 10 बार स्टर्ट नहीं हुई है तो यह भी यहां पर शो हो रहा है प्योंकि बहुत अच्छी बात है यह सब्सक्राइब चलता है कि गाड़ी कितनी चली हुए होगी कि इसमें नहीं दिखा रहा है इसमें होकर कर involved यह बैकॉप और इंटर वेल्य हैं और ब्राइ पर उड्लोध रहाएगा चलो पर बेक कर लेंगे यस फिर और बेक हो जाएंगे होट पंक्शन भी हम अभी नहीं देखेंगे इसमें ज्यादा कुछ मिले करें प्रोग्रामिंग में सीधा जाते हैं सीधा मिस्यू को फ्लेश करते हैं टाइम वेस्ट ना करते हुए और इसके बारे में डीपली समझेंगे दोस्तों काफी मज़दार इसके लिए जिस किजी भाई को भी चाहिए और एमेक्स 900 और टीएस 900 बीटी यह बीटी है यह वायरलेस सब्सक्राइब है जो जैसे सिंगल पर्सन है और आगे पीछे हो करके काम करना होता ना उसके लिए वायरलेस ज्यादा इंपोर्टेंट होता है और जो एक बेटा हूँ उसका स्टाप कवरेज कंट्रोल अच्छा है तो अपना स्टेंग पर बैठके काम कर रहा है तो ठीक है और इसमें कुछ फंक्षन एक्स्ट्रा भी होता है हमारा यहां पर सब्सक्राइब कर आया प्रोग्रामिंग के लिए में एक मैनुवल मूड और एक आटो मूड जैसा कि हमारा महिंदरा गरुड़ा में खुलता है मैनुवल मूड में जैसे वह ब्राउज करना होता है ट्राइल लिया नहीं है क्या-क्र अंदर में वह देखेंगे तो जैसा कि यह डिपयव का वेरियंट sausage पूछता हो आपका कौन सा कॉन साना है तो वह सानिये टिक करके आगे बोढ़ना होता है तो इसके हाँ-करके करके आगे जाएंगे बिए शिक्स का फ्लेसिंग प्रोसीजर भी सेम है मैंने किया हुआ है और आप को साथ वीडियो नहीं मिला होगा तो हमें सीधा जाएंगे तो यहाँ पर हमें जो सॉप्टु tornado के इसमें मैं मैं पहले कि मैं अभी आपको पीछे दिखा रहा था मोडल नमबर यह हमारा सुप्रो का वान टू त्री फोर तू पाइब सेवन एक सेवन आट नाइन टेन एलेवन टूयल तर्टी फोर्टी फिफिटे सिक्स्टी सेवन्टी एटी 90 20 21 22 23 25 26 26 इसमें सुपरो का अलग-अलग वेडियंट का और यह के हिसाब से चैजिस नंबर के हिसाब से वो अपग्रेट कुछ ने कुछ फंक्शन अपग्रेट होता है सौप्ट्वेर अगर इंक्रीज हो रहा है या चेंज हो रहा है तो उसमें चेंजिंग होता है दोस्तों यहां तक मैं बता दूँ कि उसमें ABS, Non-ABS, EPS, Non-EPS ठीक है, AC, Non-AC यह सारा का जो है न यह सौप्ट्वेर डिसाइड करता है कि यह इस्यू को हमने किस काबिल बनाना है और वो किस कंडिशन पर वर्क करेगा क्या-क्या उसको रिक्वार्मेंट है क्या-क्या नहीं है अब ज प्रेशन वित ABS, लॉस्त कम्टिकरशन विप यह सारे कोड आपको क्रेट करेगा और आप परिशान रहोगे अग्या सला कोड करें स्ब्सक्स अब्लक ज़र रहे तो उसकंडिशन में आपको यह फ्लेशिंग करने की ज़रूरत पड़ती है जो हमारा जिसमें हमारा ABS ABS नहीं ह तो यह भी स्ट का कोड जनरेट नहीं हो रहा है इसी तरह से हमारा स्कॉर्पियो है जीतो है ठीक है बलेरो है बलेरो का तो हुआ को लगता है सबसे ज्यादा इसमें बलेरो पिक अप और बलेरो प्रस्नल और कमर्शियल दोनों का सब्ट इसमें आपको आएगा तो हम इस पे ज्यादा फोकस नहीं करेंगे क्योंकि हमारे जो एक्सपर्ट टेक्निशन है वह इस फॉर्मूले को यूज करते हैं और उपना काम करते हैं तो ज्यादा तो जो जेन्मीन टेक्निशन है तो इस फॉर्मूले को यूज नहीं करते हैं और वह प्रोग्रामिंग में जागे यहां से back एक पर और इंजन वो auto mode को यूज़ करते हैं ज्यादा तर ठीक है यह auto mode हम सीधा auto mode यूज़ करेंगे और step को आसान बनाएंगे कि आप जो वीवर भाई है कभी अगर आपको इसे दिक्कत हुई अगर कुछ गाड़ी में जिससे उसमें ABS था इसमें ABS नहीं है तो हमें इसी फ्लेशिंग करना हुआ तो वह आपको पिछे वाले जो मैनुवल मूड पर जाके काम करना होगा पुराने वाले इस्यू से मोडल नमबर निकाल करके अन्सेलेट करके यहां पर फ्लेश करना होगा अब यहां पर हमारा auto mode में है तो सीधा को कुछ बताता चलू auto mode में क्या है जो वेरियंट है उसमें कुछ इरार आ रहा है जैसे बैटरी रिसेट या मोनेटरिंग यूनिट का या फिर फ्यूल पॉंप का इरार आ रहा है कुछ का इरार आ तो नहीं जा रहा है क्लियर करने से तो फ्लेशिंग करकर के उसको एक बार चेक करते हैं हम लोग जैसे कि अगर वो फोल्ट सौप्टवेर से कुछ सौप्टवेर में थोड़ा वो प्रोब्लम क्रियेट होने से कोड जनरेट हो जाता है और गाड़ी भी सहीशन ही चलती है तो उस कंडिशन में हम सेम टू सेम सौप्टवेर को फिर से उसमें राइड क करते हैं ऑटो मोड में जो छोटी मोटी जो समस्या है उन सभी को दूर करने के लिए सभी गाड़ियों में यह प्रोसीजर अफलाई होता है महिंद्रा के ऑटो मोड वेरियंट को सेलेट करते हुए तो फिलाल हमारा इसमें समय काफी ले रहा है 4G के बज़ए से यहां पर द प्रेशिंग का सारा आपको स्टेप क्लियर कर दूंगा कि मैक्स 900 ओ या डियस 900 बीटी ओ आपको पास या और टेल का कोई भी जो इंडियन वर्जन सब्ट्वेर जो सपोर्ट करता है उसमें यह आपको काम करेगा यहां से यस करेंगे यहां पर लिक रहा है टम कंडिशन जो हो है ना कि बैटरी बोल्टेज 11.45 से उपर होना चाहिए इससे नीचे नहीं होना चाहिए कि दो कर देंगे हम अभी यहां से जो है यह हमारा फ्लेशिंग का प्रोसीजर को यहां से स्टूक रहेगा अपना यह दो को प्रोग्रामिंग प्लीज वेड रेंज इसमें थ्री र कंप्लीट होगा अभी है यहां पर डाटा ट्रांस्फ़र स्प्रीड को फास्ट कर लिया इसने यहां से आपको समझ में आएगा यह बिorthy बिलिंकिंग जितना फास्ट करेगा उतना फास्ट आपका डेटर ट्रांस्फ़र ओर राया यह डिवाई से यह К隨 unfortunately is correct करेगा इस्यू के अंदर यहाँ पे यह हमारा MD1 2022 का लेटेस्टी है और इसमें प्रोब्लम आ रहा था पीकप का तो बैटे बैटे मैं सुचा कि आपको एक इंफरमेटिव वीडियो भी शेयर कर लिया जाए और हमारा काम भी हो जाए तो फिलाल इसमें हमारा मीटर हमने कोई लगाया नहीं है तो अभी अगर मीटर कोई लगाया होता तो एक सोशाट का रीडिंग दिखाया होता एक मीटर अभी फिलाल हमारे पास है बनने के लिए लेकिन वह फुलासा डेड़ है इसके लिए मैंने लगाया नहीं उसको फिलाल ऐसे भी आपका काम हो जाएगा प्रोसीजर आपकी इस्यू के अंदर हैंक करने वाली वह सारी इसमें दूर हो जाएंगे दोस्तों और आप बहुत इत्मिनान से अपना काम इसमें कर पाऊगे तो अभी हम क्या करते हैं इसको रोकते यहां पर इसको 100% होने देते हैं या फिर इसको हम फास्ट फारवर्ड करते हैं 100% हो जैसा कि देख पारें दोस्तों यहां पर हमारा पहला रेंज जो है और 98-99 यह 100 यह हो गया अभी यहां पर जो हमारा है रेंज 2 जैसा कि देखना में बता आपको रेंज 1 रेंज 2 और यह रेंज 3 में भी काम करें जैसकि एक स्टूल में हम प्लेशिंग करता हैं तो मैंने कि हमने जो सर्च करना है आप मेरी बात को एक द्यान से सुन लो हमने जो सर्च करना है जैसे हम कोई काम में फसे हैं और सर्च कर रहे हैं तो वो चीज उसमें नहीं मिलता है बहुत सी बात ऐसी होती है जैसे मैं यहां पर काम कर रहा हूं बहुत सी बाते आपको ऐसे इसी यह अपने जो subscriber जो creator है वो उनके वीडियो हमें अच्छे लगते हैं तो उनके वीडियो को आप ध्यान से देखो हमारा हो या और किसी का भी हो जिसको जिसको आप पसंद करते हो और जो आपके लिए informative वीडियो बना सकता हो यह बनाता हो तो उनका वीडियो आप ध्यान से देखो वीडियो जो टॉपिक है उसमें बहुत चोटी-ओटी बाते ऐसी होती जो बहुत काम की होती है और कुछ सेकेंड में वो निकल जाती है तो वीडियो जब भी देखो और इसकिप ना करो और ज्यान से देखो जिससे क्या होगा कि आपको बीच बीच में जो जिसे फलेशिंग करना है इसमें बीच में अगर यह स्टॉप हो जाए बंद हो जाए इरर आ जाए तो फिर इसको रिकवर कैसे करना है वो सारा स्टेप मैंने पहले बता दिया है तो अगर जैन किसी बाइने देखा ओगा तो वो समझ गयोंगे कि मैं क्या कहना चाहला हूं इस कंडिशन में आप जो इस्टेप चो फॉलो कर रहे हो इस कंडिशन में आगर आपकी बैटरी की हिल जाए या फिर आपका सकेनर का बैटरी सकेनर ओफ हो जाए ठीक है तो आपका इस्यू यहां पे डेड़ पड़ जाएगा और आपको अगर इसका सॉप्ट्वर करने नहीं आता है तो यह आपके लिए महेंगा साबित हो सकता है इसी फ्लेशिंग और जिस तरीके से हमारे पास बहुत सारा ऐसा मेंटर आया भी हुआ है बाई इसी फ्लेशिंग कर रहे थे और नहीं नहीं इस्यू है जो सोरूम से आई स्टार्ट हो करके चल के लेकिन कुछ कोड उसमें रह गए जो कभी कभी के वज़에 से कल आना कश्टमर को कल बुदाते हैं तो कस्टमर क्या करता है कि बार में वहां जा कर पाते और बहुता यह उसमें बाइ जिसे मैनुल सेलेक्ट करके उसमें राइट करना पड़ता है इसके वज़ेसे दिक्कार आता है जिसमें सॉफटर है उसमें अटोडिनिफाई कर लिए वह उठा लेगा और वह आपका फ्लेशिंग कर देगा यह लास्ट हमारा जो है वह इंजेक्टर सेक्षन का होता है वह उसमें राइट कर रहा है जिसके वैसे यह फास्टली चला जा रहा है तो यह हमारा अभी कंप्लीट अभी क्या स्टेप फॉलो कराता है हमसे वह देखते हैं दोस्तों रेंज 3 यह कंप्लीट 100% प्लीज वेट वेट तो हम कर रहे हैं और ओनलाइन प्रोग्रामिंग इस कंप्लीट प्लीज टॉन आफ इगनेशन 40 सेकेंट तो जैसा कि दो मिनट के लिए हम उसमें ओफ करते हैं में दिलेगो चावी को उसके लिए हम यहां पे भी आफ कर देंग प्रोग्रामिंग से बाहर आ गया अब हमारा जो स्टेप रह गया 40 मिनट का तो उसमें हम क्या कर लेंगे कि अपना जो पीछे सॉप्ट्वेर जो हमने डाइगनोस किया था वहां पर जा करके फिर से जैसे कि अभी हमारा यह वीन नंबर है तो फ्लेशिंग करने में दोस्तो तो एटो डिटेक्शन में विननर चेंज नहीं होता है मैनुल मूड चेंज नहीं होता है आपको खूसे चेंज करना पड़ता है अब इसमें क्या होगा क्य कि जो फ्लेशिंग करते हैं उसमें बहुत बार ऐसा होता है कि कहने वाले कहते हैं और आपने अगर प्रोपर नहीं लिया तो प्रोब्लम कभी-कभी हो जाती है इसमें प्रोग्रामिंग अगर मालो यह आपके पास स्कौर्पियों की या बलोरों की एक या ठीक है तो इसमें च करता है प्रोग्रामिंग सिर्फ इसका जो सेंसर का काम करने का जो कैपिसिटी है और कम्मुनिकेशन सिस्टम है उसको यह अपग्रेड करता है या फिर डिग्रेड करता है जैसे कि रिक्वार्मेंट हो आपका जैसे सेलेक्शन आपने सब्सक्राइब के लिए तो दोस्तों ले रहा है अभी इसमें अमारा तीन few ढ ér पहले हमारा वान ता फिर वense ऑन ने अब इसमें फोल्ट आ रहा है अब क्या क्या फोल्ट आएगा वह भी देखेंगे तो इसमें हमारा कम्मुनिकेशन एसीम के साथ हो गया इसका मतलब हमारा सक्सेस्पुल यह अपका फ्लेशिंग हमारा इस्यू का हो गया है अब हमा जो है ट्रबल कोड हमने देखा जब हमें एक कमारा ड यह कोड अना था एक कोड आना था जाड़ इसमें किलियर हो गया यह कोड आना था और भी कोड आता है तो यहां on table नहीं हो रहा दो चार बाहर अनोफ औनॉफ आफ कर우ंगा तो वह शो होगा तो इसको हम पहले एरेस करते हैं यहां से एक बार, ओके, ओके, एरेस कर रहा है, एरेस करके, रीड कर रहा है, रीड करके, इसने फिर हमें, SCR, Relay, Open Load Error, यह SCR, Instrument Cluster, यह सारा कुछ, यह 1 और 2 दोनों दिखा रहा है, तो इसके लिए हमें क्या है, हमारा flashing काम हो गया, वो पुराना जो code था पीछे का, वो भी हमारा चला गया, यह नया code है, इसके साथ, हम बैक हो जाएंगे, और, बहुत इसमें सांदार संदार option दिया हुए दोस्तों, यहां से भी हर step में quick erase वोगरा सारा कुछ, सारा option दिया हुआ है, control unit में भी जा करके, यह इसमें Supro में इतने सारे modules होते हैं, जिससे electric power steering, anti-lock brake system, drive information system, जिससे मैंने आपको बताया था, तो अंदर जो मैंने manual mode में आपको software दिखाया, यह इन सभी function को वो support करने, और नई support करने का option होता है, उन software के अंदर, कुछ software डाले, तो उसमें ABS support करेगा, और उससे ACM को अगर non-ABS वाले गाड़ी में लगाएंगे, तो वो ABS का code create करेगा, जो कि उसका communication नहीं आएगा एक दूसरे से, तब, communication के बारे में मैंने बहुत सारा वीडियो आपको दिया हुआ है, फिलाल तो हमारे यह hotel MX DS900 के उपर था, यह हमारा VCI hotel का, जो कि बहुत सांदार काम करता है, दोस्तों, मैंने आपको दिखा भी दिया, live और flashing भी करके, काम होता है, और यह तो छोटा था, बहुत बड़ है, अभी दिखा रता हूं, आपको, हमारे पास एक pad one है, उसमें programming का option है, उसका भी आपको actuation test दिखाते है, तो इसका actuation test मैं साथ में ही खोल लेता हूं, और यह अभी हमारा connect होगा, diagnosis में, महेंद्रा, actuation test, ठीक है, अभी यह खुलर रहेगा ऐसे ही, अभी मैं उसको connect करता हूं, diagnosis में, यह भी हमारा दमाकेदार टूल है, लेकिन यह programming segment में बहुत अच्छा काम करता है, दोस्तों, इसका भी कोई जोड नहीं है, अभी हमारा BS6, और BS6 में यहां से नहीं, सुप्रो से select करता हूं, ठीक है, सु select engine, read trouble code, यहां से जो code आ रहा है, यह पूरा code आ रहा है, जो इसमें आना चाहिए था, तो पहले मैं आपको दिखा रहा हूं, BS6 में, यहां पर, BS6 का option नहीं आया, DMD1, other, select engine, read trouble code, यह इसमें जो पूरा code आ रहा है, ठीक है, एसकेलेटर, पेंडिल, अगर आका, जो सारा कुछ का, प्लेशिंग करके, इगनेशन on-off करें तो, यहां पर आ रहा है, और इसमें, एक्ट्वेशन टेस्ट जो देखे हैं, यह देखा, यह देखा, यह सी कंप्रे रिले, फैन हाई स्पीड रिले, और यह तर्बो सुपर चार्ज, थ्रोटल वल्प, नॉक्स, वीडियो, इसमें भी बहुत सारा है, लेकिन इसमें जो है, कुछ ज्यादा ऑप्शन दिया हुआ है, जो प्रोग्रामिंग सेग्मेंट के लिए ज्यादा बेटर है, हर चीज को आप एक्षिएट करा के चेक कर सकते हो, इसमें आपका स्टार्टर, रिले, लो साइड, चेक इंजन, लैम्ट, तिल, सारा कुछ इसमें भी है, जो काम करने के लिए काफी होता, ठीक है, पैड अपना जो अपना एक्स टूल का, एक्स्टी सेवेंटी अभी नया आया हुआ ह वो भी हमारा दामाा केदर तूल है, और उसमें भी बहुत सारा प्रोग्रामिंग औंशन है, मैं उसका वीडियो भी आपके साथ जल्द शेर करूंगा, आनबोकशिंग का और उसका वीडियो भी आपको दूँगा, और हमारे इंडियन मार्केट में अभी तक का यह सबसे दमाकेदार टूल है पीए सेवेंटी प्रो जो पांच प्रोग्रामिंग ऑप्शन के साथ आता था यह पैड़ वन है जो एक डाइगनोस्टिक सॉप्टवर के साथ आता है महिंद्रा का और हमारा जो डाइगनोस्टिस तूल है हमने जो लिया हो और दो ऑटल के इसमें प्रोग्रामिंग का ऑप्शन भी है और मैं जो कहें रहा हूं की प्रोग्रामिंग के लिए यह तूल अगर आप चावी का काम करतों यह आपके लिए यह टूल नहीं है यह चावी के लिए एक स्टूल ज्यादा बिटर है उसका easy to use operating system है और काफी आसानी से उसका technical support भी आपको मिल जाता है अगर आप इसके उपर जाओगे technical support के लिए hotel के उपर तो यह अभी मुश्किल है आपको क सारी system को आपको कोई समझा पाए या दे पाए यह मार्केट में काफी समय से है लेकिन इसका जो तहल का मशा हुआ मार्केट में वह एक बच्चा बच्चा भी जो बच्चा technician होता ना हमारे जो क्या बलते हैं junior master junior master भी होता ना वह भी इसको operate करके अपना काम कर लेता है और उ हमारा में step by step आपके साथ video share कर रहा हूं और बहुत सारे यूजर हैं जो video डालते रहते हैं hotel इंडिया के और भी बहुत सारे मतलब अन गिनत है लेकिन आपके काम का video होना चाहिए आउन बॉक्सिंग का और review का review से हमारे को क्या technician को क्या मतलब रीवियो से review से क्या मतलब सिर्क मालूम पड़ता है कि वह अभी नया नया टूल आया है दिखने का ऐसा है इतना image के बैटरी है इतना बार डिस्पले है इतना backup power है यह सारा कुछ आपको दिखता है लेकिन काम बहुत सारे टूल काम करते हैं नहीं तोड़े इसका इसलिए कि यह market में easy to use है operating इसका आसान है और इसका technical support काफी ज्यादा fast है जैसे आप किसी भी group में हमारे group में या और भी कोई भी बड़े जिसे डिलर से आपने लिया हुआ जिनके group में भी रहो जिनको experience भी नहीं है जो स आज-10 group में तो हमने भी कभी चेक कर लिया कोई technician पसा हुआ है तो उनको reply मिल गया maximum one hour में आपका काम हो जाना है हर काम हो जाना है programming का रुकना नहीं कुछ भी और इसमें आपको wait करना पड़ेगा यह जो experience जो बंदे जो use किये हुए वह ही आपको support कर सकते है ठीक है इसका programming operating system हम बिल्कु different है और मुझसे जो हो सकेगा दोस्तों मैं आपके लिए करूँगा हमारा कोई भी टूल आपको चाहिए ओटेल का एक्स टूल का तिंग कार का reader light, light 2 या तिंग कार का सिर्फ hardware चाहिए वह सारा कुछ देंगे अभी हमारा क्या है office थोटा है तो हम यहाँ पे ज्यादा stroke नहीं रखते जो serial number से active होता है उसी पर वीडियो बनाते है और वह ही दिखाते है आपको बाकी टूल हमारा आपको जो भ requirement वीडियो की जरूरत हो तो comment box ने रायर जरूर लिख है हमारे वीडियो अच्छा लगा आपको जो दोस्तों तो लाइक करते जाए वीडियो को और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें चैनल पर पहली बारा है तो सब्सक्राइब पल लें पल रज राईए डिर ऑऴ अच्छा लाइस आपको अच्छा यजयाए विस्तोंускरा आपको ओनानाय में Allah King